ये आज़ादी तो गुलामी से भी बुरी है रजनी, कि एक भाई के सामने एक बहन का बलात्कार हो और भाई कुछ ना कर पाए। वो भैया भैया चिल्लाती रही चिल्लाती रही, मैं मैं कुछ नहीं कर सका। मैं कुछ कुछ नहीं कर सका रजनी।
राज बब्बर का जन्म 23 जून उन्नीस सौ बावन को आगरा, उत्तर प्रदेश में एक पंजाबी सुनार परिवार में हुआ था। उनका परिवार विभाजन के बाद से फिरोजाबाद के टुंडला में बस गया है। उनकी पैतृक जड़ें जलालपुर जट्टान में हैं, जो अब पाकिस्तान के पंजाब के गुजरात ज़िले में स्थित एक शहर है। उन्होंने अपनी प्रारंभिक स्कूली शिक्षा मुफीदयाम इंटर कॉलेज, आगरा से की। वह राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय की 1975 कक्षा के पूर्व छात्र और आगरा कॉलेज से स्नातक हैं, जो स्ट्रीट थिएटर से जुड़ा है। नई दिल्ली में प्रशिक्षण के बाद वह मुंबई चले गए और उस समय की प्रसिद्ध अभिनेत्रियों में से एक रीना रॉय के साथ अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की। उन्होंने फ़िल्म इंसाफ का तराजू में एक बलात्कारी के भयानक चित्रण के लिए कुख्याति प्राप्त की, जिसमें उन्होंने नायिका जीनत अमान और बाद में उनकी बहन के साथ मारपीट की और अंत में नायिका द्वारा गोली मारकर हत्या कर दी गई। वह बी आर चोपड़ा बैनर की एक सतत विशेषता बन गए, जैसे कि दीपक पाराशर, सलमा आगा के साथ निकाह और स्मिता पाटिल और अन्य के साथ आज की आवाज़ में। उन्होंने पंजाबी सिनेमा में भी सफलता हासिल की क्योंकि उन्होंने चन्न परदेसी मढ़ी दादीवा और लौंग दालिश्कारा में उल्लेखनीय प्रदर्शन किया। गंभीर विषयों वाली तीन आर्ट हाउस फ़िल्में यथार्थवादी तरीके से पेश की गईं और यह थी पंजाबी फ़िल्म क्षेत्र के लिए एक नवाचार। उन्होंने हिट पंजाबी फ़िल्मों आसरा प्यार दा माहौल ठीक है, शहीद उधम सिंह यारा नाल बहारा, एक जिंद एक जान, अपनी बोली अपना देश में भी काम किया। और तेरा मेरा की रिश्ता वह इंसाफ का तराजू साजिश आँखें दलाल द गैम्बलर, अंदाज याराना बरसात जैसी कई फ़िल्मों में खलनायक के रूप में दिखाई दिए जिद्दी और कई अन्य फ़िल्में सफल रहीं, लेकिन कुछ व्यावसायिक रूप से फ्लॉप रहीं। उन्होंने टेलीविज़न में भी अभिनय किया है। वह प्रसिद्ध भारतीय टीवी श्रृंखला महाभारत के प्रारंभिक एपिसोड में राजा भरत बहादुर शाह ज़फ़र के रूप में और अपनी होम प्रोडक्शन श्रृंखला में भी दिखाई दिए। उन्होंने प्रसिद्ध प्रगतिशील उर्दू लेखक सज्जाद ज़हीर की बेटी नादिरा ज़हीर से शादी की।